नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel fair and care tips में। दोस्तों, अगर आप भी गर्मियों के दिन में बेल का शरबत ज़्यादा पीते हैं तो आप सावधान हो जाइए, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे कि बेल के शरबत का ज़्यादा सेवन करने से कौन-कौन से नुकसान होते हैं। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। गर्मियां शुरू होने वाली है, ऐसे में लोग ठंडे ठंडे शरबत पीना शुरू कर देते हैं। अगर आप भी गर्मियां आते ही अपनी डाइट में शरबत शामिल करते हैं तो आपको थोड़ी सी सावधानी बरतने की ज़रूरत है। जी हाँ, कुछ शरबत ऐसे हैं जो सभी के लिए नहीं हैं। इन्हीं में से एक है bel ka sarwat. आज हम आपको अपनी इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि बेल के शरबत के क्या फ़ायदे हैं और किन लोगों के लिए bel ka sarwat अच्छा नहीं है। बेशक bel ka sarwat गर्मियों में बहुत फ़ायदा करता है, लेकिन डायबिटीज़ के मरीजों को बेल का शरबत नहीं पीना चाहिए, क्योंकि इसको बनाते समय इसमें चीनी डाली जाती है। हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से जूझ रहे हैं या इसकी दवा चल रही है तो ऐसे लोगों के लिए bel ka sarwat खतरनाक साबित हो सकता है। कार्डियक पेशेंट हैं तो बिल्कुल भी bel ka sarwat ना लें। अगर आप bel ka sarwat ले रहे हैं तो डॉक्टर से ज़रूर बात करें। दरअसल bel ka sarwat बॉडी को वाटर लेवल चेंज करता है। अगर आप कोई दवा ले रहे हैं या फिर आपकी उम्र 30 से अधिक है तो आपको बेल का शरबत लेते समय सावधानी बरतनी चाहिए। बेशक आप एक आध गिलास बेल का शरबत पी सकते हैं, लेकिन रोज़ाना डाइट में शामिल करने से पहले डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। अब हम आपको बताएंगे बेल के शरबत से होने वाले फ़ायदों के बारे में। bel ka sarwat पेट को बहुत ठंडा रखता है। ये आसानी से डाइजेस्ट होने वाला है। इसके सेवन से गैस और कब्ज की समस्या दूर होती है। bel ka sarwat टीनेजर और यंग एडल्ट के लिए बहुत अच्छा है। इतना ही नहीं, 30 से कम उम्र के लोग bel ka sarwat आसानी से पी सकते हैं। खून साफ करने में भी यह काफ़ी मदद करता है। बेल एक ऐसा फल है जो पेड़ से टूटने के बाद भी कई दिन तक सही रहता है। बेल में कई न्यूट्रिशंस जैसे protein, beta carotene, thiamine, riboflavin और विटामिन सी उच्च मात्रा में पाया जाता है।